गुड इवनिंग दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल AMU CLASSES के TGT PGT कला टेस्ट सीरीज महामैराथन के रात के आठ बजे के आज के इस वीडियो में। थंबनेल देखकर ही आपको पता चल गया होगा कि आज हम किस टॉपिक पे अपने प्रश्नों की चर्चा करने वाले हैं। तो हमारा टॉपिक है आज भारत के वो कलाकार जिन्होंने मूर्तियों का निर्माण किया अपने कला के क्षेत्र में और माध्यमों का किस इस्तेमाल किया, ये सब चीज़ों का जिक्र आज के 50 प्रश्नों के मैराथन में हम लोग करेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए, अगर पहली मर्तबा है चैनल पे तो पूरे वीडियो को रिलैक्स होकर देखिएगा, अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर करते रहिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न की, जो आपके स्क्रीन पे आपके सामने है। और प्रश्न का कहना है, राम किंकर की पहली अमूर्त मूर्ति का शीर्षक क्या था? राम किंकर बैज साहब की जो पहली मूर्ति थी, पहली अमूर्त मूर्ति, उसका शीर्षक क्या रखा था उन्होंने? पहली मूर्ति जो उनकी थी जिंदगी की बनाई हुई, क्या उसका शीर्षक संथाल परिवार रखा था उन्होंने, लैंप स्टैंड या छयछड़ी या कटाई? तो शुरू हो चुका है आपका महामैराथन का 50 प्रश्नों का श्रृंखला। टॉपिक है आधुनिक कलाकारों की बनाई गई मूर्तियां और उनके माध्यम। पहला प्रश्न है, किंकर साहब की पहली अमूर्त मूर्ति का शीर्षक क्या था? तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न के उत्तर की। तो सही जवाब है इसका लैंप स्टैंड। दूसरे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या दो देखिएगा। दूसरे प्रश्न का कहना है कि सीटेड वुमेन किस कलाकार की बनाई गई मूर्ति शिल्प है? सीटेड वुमेन मूर्ति है ये, उसका नाम है सीटेड वुमेन। क्या राम किंकर बैज ने उसको बनाया, धनराज भगत ने उसको बनाया, प्रदोष दास गुप्ता ने बनाया है या एस धनपाल? इसमें से किस मूर्तिकार की मूर्ति शिल्प है सीटेड वुमेन? तो कमेंट्स सिलसिला शुरू कर दिए जारी आज के इस प्रश्नों का, क्योंकि आज की टॉपिक आपकी जो है वो काफ़ी बेस्ट ली गई है, ठीक है, और उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद भी आएगी। तो दूसरे प्रश्न का जो कहना है उसका सही जवाब होगा प्रदोष दास गुप्ता का है मूर्तिशिल्प सीटेड वुमेन। तीसरा प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या तीन। तीसरे प्रश्न का कहना है, राम किंकर बैज ने सबसे पहले संथाल फैमिली को किस माध्यम में बनाया था? राम किंकर बैज साहब ने जो संथाल फैमिली बनाई है उसको सबसे पहले किसी और माध्यम में उन्होंने बनाया था। बाद में उन्होंने सीमेंट कंक्रीट के माध्यम से बनाया, लेकिन उससे पहले किसी और माध्यम का उन्होंने इस्तेमाल किया था इस संथाल फैमिली को, संथाल परिवार को बनाने में। तो वो माध्यम क्या मृणमयी था, कांस्य था, तांबा था या सीमेंट कंक्रीट था? तो सीमेंट कंक्रीट तो होगा नहीं, वो अभी अब आपको जिक्र कर दिया गया। इन तीनों में से कोई हो सकता है एक, जिसको सबसे पहले उन्होंने बनाया था, फिर जाके सीमेंट कंक्रीट का इस्तेमाल किया उन्होंने। तो वो माध्यम जो था सबसे पहले बनाने का, वो था मृणमयी। मृणमयी का मतलब होता है मिट्टी, यानी मिट्टी से सबसे पहले संथाल फैमिली उन्होंने बनाया था माध्यम में, फिर जाके उन्होंने सीमेंट कंक्रीट का इस्तेमाल किया। बढ़ते हैं चौथे सॉरी चौथे प्रश्न की तरफ, ठीक है। प्रश्न संख्या चार देखिए क्या कह रहा है। चौथे प्रश्न का कहना है, प्रदोष दास गुप्ता की मूर्ति श्रृंगार किस माध्यम में है? श्रृंगार जो है वो प्रदोष दास गुप्ता की बनाई हुई एक मूर्ति शिल्प है। पूछ रहा है किस माध्यम में उन्होंने इस मूर्ति को बनाया है? लोहा में बनाया है, कांसा में बनाया है, टेराकोटा में या सीमेंट में? तो चलिए अपने 50 प्रश्नों की आज की मैराथन का जो बेस्ट टॉपिक है, आधुनिक के जो मूर्तिकार हैं हमारे मूर्ति के क्षेत्र में जिन्होंने योगदान दिया है उनके बारे में हिंदुस्तान और यूरोपीय से लेके सब कुछ इसमें शामिल किया गया है। यकीनन आपको पसंद आएगा। चौथे प्रश्न का सही जवाब जो है वो होगा सीमेंट माध्यम में बनाया श्रृंगार को प्रदोष दास गुप्ता ने अपने माध्यम में। पांचवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या पाँच देखिए। पांचवें प्रश्न का कहना है, लाहौर में लाला लाजपत राय की आवाज प्रतिमा किसने बनाई? यानी लाला लाजपत राय की जो प्रतिमा बनी है वो लाहौर में बनी है, किसके द्वारा बनाई गई है? अमरनाथ सहगल के द्वारा, बीसी सान्याल, दिनकर शंकर थोपटे या एम बी कृष्णन। ठीक है, ये सभी जितने भी नाम आपको मैंने दिखाए विकल्प में, ये सभी मूर्तिकार हैं और इसमें से एक मूर्तिकार ने लाला लाजपत राय की प्रतिमा को गढ़ा, तैयार किया, बनाया लाहौर में, तो वो थे आपके भावेश चंद्र सान्याल, बीसी सान्याल। छह नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या छह देखिएगा। छठे प्रश्न का कहना है, अमरनाथ सहगल की प्रसिद्ध मूर्ति अनसुखी अनसुनी चीखें किस माध्यम में बनी है? अमरनाथ सहगल ने अनसुनी चीखें एक मूर्ति शिल्प बनाई है, उसको किस माध्यम में बनाई है ये पूछ रहा है हमारा छठवां प्रश्न। ठीक है, तो ड्रॉप करते रहिए प्रश्नों के उत्तरों का कमेंट्स लाइक के साथ, और न्यू सब्सक्राइबर जो हमारे चैनल पर जुड़े हैं उनका वेलकम है, स्वागत है कि आप हमें उस लायक समझे और हमारे चैनल से जुड़े, इसके लिए आपका धन्यवाद है साथियों। सीमेंट, लोहा, कांस्य या टेराकोटा में किस माध्यम में अनसुनी चीखें नामक प्रसिद्ध मूर्ति अमरनाथ सहगल की बनाई गई? तो अमरनाथ सहगल ने जो है कांस्य में बनाई है अनसुनी चीखें।
सातवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सात देखिएगा। सातवां प्रश्न आपके स्क्रीन पे है और कह रहा है, ग्राम देवता, ग्राम देवता किसकी बनाई गई मूर्ति शिल्प है ग्राम देवता? ठीक है, एस धनपाल ने बनाया है ग्राम देवता, धनराज भगत ने बनाया है ग्राम देवता, डीपी राय चौधरी ने बनाया है ग्राम देवता, या इनमें से किसी ने नहीं बनाया है ग्राम देवता। ठीक है, तो ये है आपकी मैराथन श्रृंखला। टॉपिक है आधुनिक कलाकार जो कि मूर्ति के क्षेत्र में, यानी मूर्तिकार जो हैं अपने क्षेत्र में अलग अलग वर्क किया माध्यम में मूर्तियों के टाइटल के साथ। सातवें प्रश्न का जो कहना है उसका सही जवाब है एस धनपाल ने बनाया है ग्राम देवता नामक मूर्ति शिल्प। आठवां प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या आठ देखिए क्या कह रहा है। आठवें प्रश्न का कहना है मित्रों, प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प the vertical women, the vertical women सुरक्षित है, मतलब कहाँ ये मूर्ति संरक्षित की गई है जिसका नाम है द वर्टिकल वुमेन। राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में है, या आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में है, या लूव्र म्यूजियम में है, या government museum and art gallery. ठीक है, इनमें से कौन से म्यूजियम में, संग्रहालय में या गैलरी में सुरक्षित की गई है द वर्टिकल वुमेन प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प? तो द वर्टिकल वुमेन प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प government museum of art and gallery में सुरक्षित है। ठीक है, नौ नंबर प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या नौ। नौ नंबर प्रश्न का कहना है, ब्राइड मूर्ति शिल्प किस मूर्तिकार की है? ब्राइड नाम है टाइटल मूर्ति का, ब्राइड। क्या उसको सांखो चौधरी ने बनाया, धनराज भगत ने बनाया, सरवरी राय चौधरी ने बनाया, या बीसी सान्याल साहब ने बनाया है? किस मूर्तिकार ने इसमें से ब्राइड नामक मूर्ति शिल्प को गढ़ा, रचा, रचना किया, तैयार किया? ठीक है, तो कमेंट्स का सिलसिला जारी रहना चाहिए और वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, पूरे वॉच करिएगा वीडियो को, तभी जाके आपको ये सभी अच्छे क्वेश्चन एक साथ फेस होंगे। ठीक है, तो नौ नंबर का जो कहना है प्रश्न का, उसका सही जवाब है धनराज भगत। बढ़ते हैं प्रश्न संख्या दस की तरफ। दस नंबर प्रश्न को देखिए क्या कह रहा है। प्रश्न संख्या दस कह रहा है कि प्रसिद्ध मूर्ति सितार वादक किस माध्यम में बनी है? मूर्ति का नाम है सितार वादक और पूछ रहा है कौन से माध्यम में तैयार की गई है सितार वादक, प्लास्टर में, प्रस्तर में, सीमेंट में या लकड़ी में। तो चलिए एक कमेंट्स मैं लूँगा। पूरे सब्सक्राइबर साथियों में कल के कमेंट्स में एक कमेंट्स था, उनका नाम नहीं लूँगा, मेल है वो, और उन्होंने कहा था, लिखा था कि सर पचास प्रश्नों में को इतना टाइम नहीं होता हम लोग के पास कि हम लोग पचास प्रश्न पूरा देखें।
अब उनसे मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा मित्र कि अगर आप 50 प्रश्न देखने में आपके पास टाइम नहीं है तो 125 क्वेश्चन जो आपके सामने आएगा उसके लिए क्या आपके पास दो घंटे टाइम रहेंगे? अगर आपके पास दो घंटे टाइम है और 125 क्वेश्चन आप नहीं फेस करेंगे तो फिर कंपटीशन में बैठने का आपका कोई फ़ायदा नहीं है। 50 प्रश्न में अगर चलिए मान लेते हैं कि आप हमारे 50 प्रश्नों में से सिर्फ 20 प्रश्नों को ही देखें तो 30 प्रश्न ऐसा भी होगा जिसमें से हो सकता है बाई लक, 100% नहीं कहा जा सकता, लेकिन बाई लक हो सकता है उसी में से कोई ऐसा प्रश्न आए जो हमने उसको पढ़ाया हो और आपने उसको देखा ही ना हो, तो फिर वहाँ आपको एहसास होगा कि हमको 50 प्रश्न देख लेना चाहिए था। ठीक है, चलिए उसके बाद भी आपकी इच्छा है, आपकी लाइफ है, आप जैसे चाहें वैसे फेस कर सकते हैं अपने वीडियो को। तो चलिए दसवें प्रश्न का सही जवाब होगा सीमेंट माध्यम में बनाया गया सितार वादक। ठीक है, ग्यारह नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह देखिएगा। ग्यारह नंबर प्रश्न का कहना है शक्ति एंड गणेश किस कलाकार की मूर्ति शिल्प है? शक्ति एंड गणेश मूर्ति शिल्प है, क्या सतीश गुजराल ने बनाई है इसको, बीसी सान्याल साहब ने, अमरनाथ सहगल ने, या इनमें से किसी ने नहीं? ठीक है, तो सुपर मैराथन शुक्रवार रात आठ बजे की ये वीडियो आपकी चल रही है और बेहतरीन टॉपिक लिया गया है जिसके ग्यारहवें प्रश्न पे आप हैं और यकीनन आपको आज का वीडियो बेहद पसंद आएगा। एक तरफ एक जगह इकट्ठा आपको ये प्रश्न मिल रहा है मूर्तिकारों से संबंधित प्रश्नों में। ठीक है, और इसका सही जवाब है सतीश गुजराल के द्वारा बनाया गया है शक्ति एंड गणेश। ठीक है, बारह नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या बारह देखिएगा। बारहवें प्रश्न का कहना है अपनी जली हुई लकड़ी के शिल्पों के लिए जाने जाते हैं। जली हुई लकड़ी के शिल्पों के लिए जाने जाते हैं कौन? ललिता कट, के जी सुब्रमण्यम, जयराम पटेल या जनगढ़ सिंह श्याम। ठीक है, तो चलिए महामैराथन की आज की बेहतरीन श्रृंखला, टॉपिक है मूर्तिकला, पचास प्रश्नों की है, बारहवें प्रश्न पे हैं और आज मैं चाहता हूं कि हमारे साथी सब्सक्राइबर सुपर बेस्ट आज का दें अपने मूर्तिकला के क्षेत्र में तैयारी जो भी किए होंगे। ठीक है, जली हुई लकड़ी के लिए जाने जाते हैं, ये तो सभी लोग मेरे ख्याल से जानते ही होंगे कि जयराम पटेल जो है वो जली हुई अपनी जली हुई लकड़ी के शिल्प के लिए जाने जाते हैं। तेरह नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या तेरह देखिएगा। तेरहवें प्रश्न का कहना है कि द किस किस माध्यम में बनाई गई मूर्ति शिल्प है। मूर्ति शिल्प का नाम है द किस। पूछ रहा है माध्यम कौन सा है इस मूर्ति शिल्प को बनाने का। क्या प्रस्तर माध्यम में बनाई गई है ये, प्लास्टर के माध्यम लिया गया है बनाने में इसको, सीमेंट माध्यम लिया गया या लकड़ी माध्यम लिया गया मूर्ति शिल्प द किस को बनाने में। ठीक है, तो कल जो मैंने वीडियो डाला था उसके कमेंट्स आप लोग के बहुत प्यारे थे और आप लोग के कमेंट्स पढ़ के सच में बताऊं तो दिल से दिल से मैं आपको बता रहा हूं, इतनी खुशी होती है मुझे मित्रों कि उस खुशी को मैं अपने शब्दों में बयान नहीं कर सकता कि इतना प्यार मोहब्बत आप लोग के चैनल पे मेरे माध्यम से मिलता है। चलिए, इसीलिए हिम्मत बांधते डटा हुआ हूँ और एक से एक अच्छा करने की कोशिश में लगा रहता हूँ। सिलसिला चलता हुआ तेरहवें प्रश्न पे और सही जवाब है लकड़ी माध्यम में। द किस मूर्ति शिल्प बनाई गई है लकड़ी माध्यम में। चौदह नंबर प्रश्न की तरफ देखिए, प्रश्न संख्या चौदह क्या कह रहा है? चौदह नंबर प्रश्न का कहना है king of dark chamber, king of dark chamber मूर्तिकार के द्वारा बनाई गई किस किस मूर्तिकार ने बनाई है किंग ऑफ डार्क चैम्बर? ठीक है, सतीश गुजराल ने, के जी सुब्रमण्यम ने, अनीश कपूर या Vivan Sundaram. King of dark chamber उसका नाम है और उसको बनाया गया है टेराकोटा मार्बल से। ये जो मूर्ति है इसको टेराकोटा मार्बल से बनाया गया है, टेराकोटा मार्बल। अब तो आप समझ रहे हैं टेराकोटा मार्बल यानी मिट्टी के जो मार्बल बने हैं, मिट्टी के, उससे बनाया गया है। और उसके बारे में मैं आगे इससे संबंधित एक क्वेश्चन लिया हुआ आगे आपको मिलेगा वहाँ पे। तो इसका पहले सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा के जी सुब्रमण्यम का बनाया हुआ है किंग ऑफ डार्क चैम्बर। ठीक है, पंद्रहवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या पंद्रह देखिएगा। पंद्रह नंबर प्रश्न कह रहा है आपका, अनीश कपूर द्वारा निर्मित क्लाउड गेट का माध्यम है। अनीश कपूर ने क्लाउड गेट बनाया है, अभी भी हैं अनीश कपूर और मूर्तिकला के क्षेत्र में मूर्तिकार के रूप में, शिल्पकार के रूप में अपने कला को बेहतरीन आयाम दे रहे हैं। अनीश कपूर ने क्लाउड गेट को कौन से माध्यम में बनाया, ये पूछ रहा है हमारा प्रश्न नंबर पंद्रह। स्टेनलेस स्टील में, प्रस्तर में, कांस्य में या लोहा में, कौन से माध्यम में बनाया? तो कमेंट्स का सिलसिला जारी रखिए, वीडियो को पूरा फुल वॉच करा करिए और आज की मैराथन में बेस्ट दीजिए इस बेहतरीन टॉपिक के साथ फाइनल सबमिट में। तो अनीश कपूर ने अपने क्लाउड गेट का माध्यम जो था वो स्टेनलेस स्टील में बनाया है। एक होता है स्टील, एक होता है स्टेनलेस स्टील। स्टेनलेस स्टील वो होता है साथियों, आपने देखा होगा हमारे किचन वगैरह में जब वहाँ बर्तन धोए जाते हैं तो उसमें जो वो लगे हुए होते हैं नल टोटी के पास जो लगे होते हैं स्टेनलेस स्टील ही होते हैं। स्टेनलेस स्टील की ये खासियत होती है कि उसमें जंग नहीं लगते हैं। ठीक है, बारिश का पानी या कोई भी पानी उस पर गिरता हो तो जंग नहीं लगेगा। तो वो जो बनाया है क्लाउड गेट वो ओपन में ही होगा तो बारिश के पानी से उसमें कोई जंग नहीं लगेगा। स्टेनलेस स्टील का यही फ़ायदा होता है।
सोलह नंबर प्रश्न को देखिए, मैंने आपसे पहले ही बताया था कि उससे संबंधित एक प्रश्न आपको सामने मिलेगा जो आप अभी पढ़े किंग ऑफ डार्क चैम्बर। देखिए वही चीज़ है, सतीश गुजराल ने, और देखिएगा मिस्टेक हुआ है हमसे, और मिस्टेक ये हुआ है साथियों, अब जाके देखिए ध्यान में आया कैसे मैंने इस प्रश्न को गलत कर दिया, मुझे तो यही नहीं समझ में आ रहा है। ये देखिए यहाँ मैंने आपको के जी सुब्रमण्यम बताया था, इसको ज़रा एक बार देख लीजिएगा, बैक होना पड़ा इसके लिए, वेरी वेरी सॉरी, सॉरी कहेंगे इसके लिए कि बैक होना पड़ा हमें। इसको, इसके जो है सतीश गुजराल हैं, जबकि मैंने के जी सुब्रमण्यम बोल दिया है, और ये मेरा ध्यान हटा है इसलिए देखिए वहाँ जब वो प्रश्न गया है तब ध्यान में आया है। वैसे आपका कमेंट्स जो है बहुत तेज़ी से आएगा देखने के बाद। तो किंग ऑफ डार्क चैम्बर जो है सतीश गुजराल ने बनाया था, ठीक है, याद रखिएगा सतीश गुजराल ने बनाया है। ये हमारा पन, ए, ए, मेरे ख्याल से ये प्रश्न हमारा कौन सा नंबर का था ध्यान तो नहीं आ रहा है, लेकिन चलिए मेरे ख्याल से चौदह या पंद्रह नंबर ऐसे कुछ तक था, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिएगा, अब हमारा सोलहवां, ये सोलह नंबर प्रश्न है, इसके पहले पंद्रह था, चौदह नंबर प्रश्न था वो जो हमने वो जिसका जिक्र किया है। तो देखिए अब हमारे सामने है वही चीज़, उसमें लिखा हुआ है सतीश गुजराल ने किंग ऑफ डार्क चैम्बर में टेराकोटा टाइल्सों का इस्तेमाल किया, मतलब कितने टेराकोटा टाइल्सों का इस्तेमाल किया है किंग ऑफ डार्क चैम्बर में सतीश गुजराल ने बनाने के लिए। इसका प्रश्न एक ऊपर था जिसको मैंने पूछा था किंग ऑफ डार्क चैम्बर किसने बनाया है, तो वहाँ पे मैंने गलती से के जी सुब्रमण्यम बोला था। एक बार फिर मैं आपसे बोल दे रहा हूँ वीडियो पे, ये चीज़ मैं आपको वीडियो पे बोलते जा रहा हूँ, दोबारा मैंने पीछे करके स्लाइडिंग उसको दिखाया है जिसका ए सही था ऑप्शन, ठीक है। चौदह नंबर प्रश्न था वो, उसका ऑप्शन ए सही था। ये सोलहवां नंबर प्रश्न है और पूछ रहा है कि सतीश गुजराल ने king of dark chamber terracotta टाइल्सों का इस्तेमाल करके बनाया है, उसमें कितने टेराकोटा टाइल्सों को लगाया है और उसको रंगा है, खूब प्यारा बेहतरीन बनाया है। सर्च मार के देखिएगा, क्या उसमें दस हज़ार टेराकोटा टाइल्स लगे हैं, बारह हज़ार लगे हैं, पंद्रह हज़ार लगे हैं, या तेरह हज़ार टेराकोटा टाइल्सों का इस्तेमाल किया किंग ऑफ डार्क चैम्बर बनाने में सतीश गुजराल ने, कितना? तो सही जवाब है तेरह हज़ार टेराकोटा टाइल्सों का इस्तेमाल किया किंग ऑफ डार्क चैम्बर बनाने में सतीश गुजराल ने, ठीक है। बढ़ते हैं सत्रह नंबर प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या सत्रह देखिएगा क्या कह रहा है। वह कलाकार जिसने चेन्नई के पास राजीव गांधी मेमोरियल में एक ग्रेनाइट बेस रिलीफ मूर्ति को पूरा किया। चेन्नई के राजीव गांधी मेमोरियल में एक ग्रेनाइट बेस के रिलीफ मूर्ति का जो है को पूरा किया, इसमें से एक कलाकार ने चेन्नई में। क्या उनका नाम राम किंकर बैज था, क्या उनका नाम ए रामचंद्रन था, अर्पिता सिंह या सरवरी राय चौधरी? ठीक है, क्या था उस कलाकार का नाम जिसने राजीव गांधी मेमोरियल के में एक ग्रेनाइट बेस रिलीफ की मूर्ति को पूरा किया चेन्नई में?
तो उस कलाकार का नाम है ए रामचंद्रन। ठीक है, अट्ठारह नंबर प्रश्न को देखिए। प्रश्न संख्या अट्ठारह क्या कह रहा है? अठारहवें प्रश्न का कहना है मित्रों, चिंतामणिकर की प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प उड़ान कहाँ सुरक्षित है? उड़ान जो है वो चिंतामणिकर, मूर्तिकार चिंतामणिकर की बनाई हुई एक मूर्ति शिल्प है जो इस समय इसमें से एक जगह सुरक्षित कर गई है, सुरक्षित की गई है, संरक्षित की गई है, रखी गई है। क्या वो राष्ट्रीय कला संग्रहालय, आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में रखी गई है, या फिर आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में रखी गई है, सालारगंज संग्रहालय हैदराबाद में रखी गई है, या Prince of Wales museum Mumbai में रखी गई है? इनमें से कौन से संग्रहालय में सुरक्षित है चिंतामणिकर की प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प जिसका नाम है उड़ान? तो उड़ान को सुरक्षित किया गया है राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में। उन्नीस नंबर प्रश्न को देखिए। प्रश्न संख्या उन्नीस कह रहा है, उन्नीस नंबर प्रश्न का कहना है, बैठी हुई नारी आकृति, बैठी हुई नारी आकृति माध्यम इस मूर्ति शिल्प का क्या है? क्या ये कांस्य में बना है, प्लास्टर में बना है, टेराकोटा में बना है या प्रस्तर में बना है? बैठी हुई नारी आकृति मूर्ति शिल्प को कौन से माध्यम में बनाया गया? उन्नीस नंबर प्रश्न। कमेंट्स का सिलसिला जारी रखिए मेरे उत्तर से पहले और दीजिए अपने टेस्ट का आज बेस्ट इस आधुनिक मूर्तिकार से संबंधित मूर्ति और माध्यमों के प्रश्न श्रृंखला में। उन्नीसवें प्रश्न का सही जवाब है टेराकोटा में। ठीक है, बीस नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या बीस देखिएगा। प्रश्न का कहना है, कांस्य युग किस यूरोपीय कलाकार की मूर्ति शिल्प है? कांस्य युग ये एक मूर्ति शिल्प है और इसको एक पाश्चात्य यानी यूरोपीय कलाकार ने बनाया है। क्या उनका नाम डोनाटेलो है? क्या उनका नाम कॉन्स्टेंटी ब्राकुशी है? या उनका नाम एंटोनियो कैनोवा है? या अगस्टे रोडीन? किसने बनाया है कांस्य युग नामक मूर्ति शिल्प, किस पाश्चात्य कलाकार ने? तो उस कलाकार का नाम है अगस्टे रोडीन ने। ठीक है, इक्कीसवें प्रश्न की तरफ चलिए।
इक्कीस नंबर प्रश्न, घोड़े और सवार किस पाश्चात्य कलाकार की प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प है? घोड़े और सवार ये मूर्ति शिल्प का नाम है। किसने बनाया? पाब्लो पिकासो ने, लियोनार्डो दा विंची ने, एंडी वॉरहोल ने या माइकल एंजेलो ने? तो चलिए, टीजीटी और पीजीटी दोनों के एग्ज़ाम डेट हमेशा आपके नोटि न्यूज़ में जो है अपडेट हो रहे हैं, फेसबुक भी चलाते होंगे कि उसमें दिखा रहा है कि अक्टूबर या फिर आपके नवंबर के पहले हफ्ते में या अक्टूबर के आखिरी तक एग्ज़ाम करा दिया जाएगा। मतलब आपके पास ठीक ठाक समय है इतना कि आप अपने आप को पूरा संभाल सकते हैं तैयारी करके, ठीक है। वीडियो के साथ साथ सेल्फ स्टडी भी अपनी रखिएगा, क्योंकि सेल्फ स्टडी भी बहुत ज़रूरी होता है। हर चीज़ एक ही चीज़ पे डिपेंड नहीं होता है, कुछ चीज़ें सेल्फ स्टडी से भी अपना गेन की जाती हैं। तो सेल्फ स्टडी को मत छोड़िएगा, वीडियो के साथ सेल्फ स्टडी बनाए रखिएगा। तो इक्कीसवें प्रश्न का जो सही जवाब है वो हो जाएगा लियोनार्डो दा विंची के, ठीक है। बाईस नंबर प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या बाईस, शंखो चौधरी का माध्यम था। शंखो चौधरी का माध्यम क्या था? क्या वो प्रस्तर में कार्य करते थे, लकड़ी में कार्य करते थे, धातु पत्र में, या फिर यह सभी? धातु पत्र मतलब धातु की जो चादर प्लेट होती है उस तरह की बात कर रहे हैं। पत्र का मतलब ये हुआ यहाँ से। तो मूर्तिकार शंखो चौधरी का माध्यम इनमें से क्या था? क्या ये तीनों इस्तेमाल करते थे या फिर इसमें से कोई एक माध्यम उन्होंने अपने जीवन काल में कला के क्षेत्र में मूर्ति में इस्तेमाल किया? तो सांखो चौधरी जो है उन्होंने इस्तेमाल किया यह सभी, यानी वो प्रस्तर, लकड़ी और धातु तीनों माध्यमों में अपने कला को बनाया करते थे। तेईसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या तेईस देखिएगा, ट्वेंटी थ्री नंबर प्रश्न का कहना है, सेल प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प किस कलाकार की है? मूर्ति का नाम है सेल। ये मूर्ति शिल्प किसने बनाई है? शंखो चौधरी ने बनाई है, सोमनाथ होर ने बनाई है, मीरा मुखर्जी ने बनाई है या डीपी राय चौधरी ने बनाई है? किस मूर्तिकार ने बनाई है सेल नामक प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प? ड्रॉप करिए प्रश्नों के उत्तर दीजिए आज का अपना टॉपिक में बेस्ट, और अपनी तैयारी को बनाइए एक बेहतरीन आयाम के पास अपने कला के क्षेत्र में। तेईसवें प्रश्न का सही जवाब शंखो चौधरी का है।
चौबीस नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या चौबीस देखिएगा। चौबीस नंबर प्रश्न का कहना है मित्रों, उन्नीस सौ पचासी का कुत्ता, उन्नीस सौ पचासी का कुत्ता एक अद्भुत मूर्ति शिल्प है किस कलाकार की? यानी मूर्ति शिल्प का नाम ही है 1985 का कुत्ता। क्या नागजी पटेल ने बनाया है, राघव कनेरिया ने बनाया है, सोमनाथ होर ने बनाया है या शंखो चौधरी ने बनाया है? ठीक है, किसने बनाया है? तो चलिए आज की मैराथन कैसी है ये जरूर बताइएगा और इसके प्रश्न जो है वो कैसे लगे आपको ये भी बताइएगा अपने लाइक शेयर के साथ और कमेंट्स के साथ। तो चौबीसवें प्रश्न का जो कहना है उसका सही जवाब है सोमनाथ होर। 1985 कुत्ता एक अद्भुत मूर्ति शिल्प है सोमनाथ होर की। 25 नंबर प्रश्न देखिए। 25 नंबर प्रश्न का कहना है ग्रुप मीटिंग मूर्ति शिल्प किस माध्यम में बनी है? यानी मूर्ति का जो नाम है वो है ग्रुप मीटिंग। इस मूर्ति शिल्प को कौन से माध्यम में बनाया गया है? लिथोग्राफ में, वुड एंग्रेविंग में, लिनोकट में या प्लास्टर में? ग्रुप मीटिंग मूर्ति शिल्प का माध्यम क्या है? प्रश्न संख्या 25। 50 प्रश्नों की मैराथन में आपका हाफ इस समय पूरा हो चुका है, ठीक है, और हाफ अभी आपका बाकी है। तो हाफ तक तो कितने अच्छे बेस्ट हुए होंगे वो तो आप ही जान रहे होंगे, हमें तो फाइनल सबमिट के बाद पता चलेगा जब आप कमेंट्स देंगे पूरा। तो तो इसका सही जवाब है वुड एंग्रेविंग में बना है ये, ठीक है। अब बढ़ते हैं 26 नंबर प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या 26 देखिए। 26 नंबर प्रश्न का कहना है कलिंगा में अशोक, कलिंगा में अशोक यानी कलिंग का युद्ध जो था, अशोक सम्राट अशोक के युद्ध के बारे में कर रहे हैं। तो कलिंगा में अशोक जो थे उसकी किसकी बनाई मूर्ति शिल्प है? ये एक मूर्ति शिल्प है, कलिंगा में अशोक मूर्ति शिल्प का टाइटल है और उसको किसने बनाया है? नागजी पटेल ने, सोमनाथ होर ने, ए रामचंद्रन या मीरा मुखर्जी? किस कलाकार ने बनाया है कलिंगा में अशोक नामक मूर्ति शिल्प? ठीक है, यह है आपका प्रश्न संख्या 26। महामैराथन की विशेष श्रृंखला में आपके सामने ये जो प्रश्न है, इस प्रश्न का उत्तर आपको देना है और अपने सुपर मैराथन सीरीज को आगे बढ़ाना है, ठीक है।
तो हमारा प्रश्न था, कलिंगा में अशोक किसकी बनाई मूर्ति शिल्प है? तो प्रश्न का जो सही जवाब है वो होगा आपका मीरा मुखर्जी ने बनाया है कलिंगा में अशोक नामक मूर्ति शिल्प। बढ़ते हैं सत्ताईस नंबर प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या सत्ताईस, सत्ताईसवें प्रश्न का कहना है, पर्यावरण किस माध्यम में बनाई गई मूर्ति शिल्प है? कहीं कहीं पर्यावरण का इंग्लिश नाम भी दिया होगा, इन्वायरमेंटल या इन्वायरमेंट। तो अगर इन्वायरमेंट या इन्वायरमेंटल शब्द लिखा होगा तभी भी यही बात है, और उसका हिंदी पर्यावरण लिखा होगा तभी भी वही बात है। इसको किस माध्यम में इस मूर्ति शिल्प को बनाया गया है जिसका नाम है पर्यावरण इन्वायरमेंटल? गुलाबी संगमरमर में बनाया गया है, सफ़ेद संगमरमर में बनाया गया है, काला संगमरमर में, या इन तीनों संगमरमरों का इस्तेमाल किया गया है इसको बनाने में। किस तरह के संगमरमर का इस्तेमाल किया गया है पर्यावरण नामक मूर्ति शिल्प को बनाने में? तो इसको बनाया गया है मित्रों गुलाबी संगमरमर में। ठीक है, 28 नंबर प्रश्न देखिएगा। प्रश्न संख्या 28 आपसे कह रहा है, महेंद्र पांड्या माध्यम के रूप में किसका चुनाव करते हैं? महेंद्र पांड्या माध्यम के रूप में, यानी अपनी कला के क्षेत्र में, मूर्तिकला के क्षेत्र में माध्यम के रूप में इनमें से किसका चुनाव करते हैं? संगमरमर का करते हैं, लकड़ी का करते हैं, दोनों का करते हैं, या इनमें से किसी भी माध्यमों का इस्तेमाल नहीं करते? महेंद्र पांड्या भी सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि एक मूर्तिकार हैं, ठीक है, और अपने कला के क्षेत्र में सक्रिय हैं, लेकिन यहाँ पूछ रहा है उन्होंने कला के क्षेत्र में किस माध्यम को चुना है, संगमरमर, लकड़ी, दोनों या कोई नहीं। तो महेंद्र पांड्या ने जो है दोनों ही माध्यम चुना है, संगमरमर और लकड़ी। उनतीस नंबर प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या उनतीस, ट्वेंटी नाइन नंबर प्रश्न कह रहा है, जेब्रा मार्बल में बनाया गया निम्न में से मूर्ति शिल्प है। जेब्रा मार्बल में इसमें से एक मूर्ति शिल्प बनाई गई है, उसका नाम क्या? कलोल मारता बछड़ा है, लकड़हारा, माँ और बच्चा या मिनी बस। तो चलिए कमेंट्स का सिलसिला जारी रखिएगा। बहुत ही शानदार सीरीज है आज की, और उम्मीद करूंगा कि आपको अच्छा भी लगेगा और आप प्यारे प्यारे लाइक शेयर भी देंगे। तो जेब्रा मार्बल बनाया गया निम्न में से किस मूर्ति शिल्प, यानी जेब्रा मार्बल में बनाया गया मूर्ति शिल्प इसमें से जो है वो कौन है? तो वो है लकड़हारा। ठीक है, बढ़ते हैं तीस नंबर प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या तीस देखिएगा।
तीस नंबर प्रश्न का कहना है, राघव कनेरिया की प्रसिद्ध मूर्ति साड़ कहाँ सुरक्षित है? साड़ जो है वो एक मूर्ति शिल्प है राघव कनेरिया की बनाई हुई। उसको क्या राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में रखा गया है, Prince of Wales museum Mumbai में रखा गया है, सालारगंज संग्रहालय हैदराबाद में रखा गया है या कोलकाता संग्रहालय में रखा गया है? राघव कनेरिया एक मूर्तिकार के क्षेत्र में कार्य किया और उन्होंने एक मूर्ति बनाई जिसका नाम है साड़, और उसको रखा गया है कहाँ? तो उसे रखा गया है राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में। सिलसिला बढ़ता हुआ आपका 31 नंबर प्रश्न पे आ चुके हैं हम लोग, धीरे धीरे फाइनल सबमिट के करीब पहुंच रहे हैं। इकतीसवें प्रश्न का कहना है, विवेकानंद रॉक मेमोरियल के स्थापत्यकार हैं। विवेकानंद रॉक मेमोरियल, इसके स्थापत्यकार क्या नागजी पटेल हैं, राघव कनेरिया हैं, बी गणपति स्थापति या मीरा मुखर्जी? ठीक है, तो चलिए साथियों फटाफट फटाफट अपने प्रश्नों के उत्तर दीजिए और आज की टॉप फाइव साबित करिए। मूर्तिकला के क्षेत्र में कितनी तैयारी है, टॉप फाइव साबित करिए, टॉप फाइव आप लोग। ठीक है, विवेकानंद रॉक मेमोरियल के स्थापत्यकार जो हैं उनका नाम है बी गणपति स्थापति। बत्तीस नंबर प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या बत्तीस। बत्तीस नंबर प्रश्न का कहना है, वट वृक्ष नागजी पटेल द्वारा बनाया गया मूर्ति शिल्प का माध्यम है। यानी वट वृक्ष जो है वो नागजी पटेल ने बनाया है। यहाँ पूछ रहा है माध्यम आपसे, यानी नागजी पटेल मूर्तिकार हैं, उनके द्वारा बनाई गई एक मूर्ति है जिसका नाम है वट वृक्ष। माध्यम क्या ग्रेनाइट है, संगमरमर, टेराकोटा या सैंडस्टोन? किस माध्यम में नागजी पटेल ने वटवृक्ष नामक मूर्ति शिल्प बनाई है? ठीक है, तो सही जवाब इसका जो होगा वो आपका हो जाएगा सैंडस्टोन में बनाया है उन्होंने। तैंतीस नंबर प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या तैंतीस कह रहा है आपसे, थर्टी थ्री प्रश्न का कहना है बंसरी और वाहन, बंसरी और वाहन दो है, ये मूर्ति शिल्प है किस कलाकार की? क्या मीरा मुखर्जी ने बनाया है, मृणालिनी मुखर्जी ने बनाया है, श्रीधर महापात्रा ने या राघव कनेरिया ने? बंसरी और वाहन नामक मूर्ति शिल्प के मूर्तिकार इनमें से कौन है?
तो इस मूर्ति को रचा है मृणाली मुखर्जी ने, जो कि सूत, डोरी और इन्हीं सब रस्सियों से अपने मूर्ति शिल्पों का वो निर्माण करती हैं। और ये टाइटल जो उन्होंने बनाया है बंसरी और वाहन, उसी से बनाया है। चौंतीस नंबर प्रश्न की तरफ बढ़िए। प्रश्न संख्या चौंतीस देखिएगा ध्यान से। चौंतीस नंबर प्रश्न का कहना है, राम सुतार द्वारा बनाई गई महाराजा रणजीत सिंह की मूर्ति कितनी फीट ऊंची है? कलाकार राम सुतार अभी भी मूर्तिकार के क्षेत्र में सक्रिय हैं और उन्होंने महाराजा रणजीत सिंह की मूर्ति बनाई है। कितनी फीट है उसकी ऊंचाई, ये पूछ रहा है। ठीक है, क्या इक्कीस फुट की है उस मूर्ति की ऊंचाई, बीस फुट की है वो ऊंचाई, पंद्रह फीट की है उसकी ऊंचाई, या फिर दस फीट की है? रामवीर सुतार मूर्तिकला के क्षेत्र में एक ऐसा नाम जो आज भी अपने वर्क को जारी रखा है। और आपको पता ही है कि अयोध्या के नदी पे श्री राम का बहुत बड़ा अब मूर्ति जो है उनके वर्क में मिला है बनाने के लिए, और वो सरदार पटेल के बाद, स्टैचू ऑफ यूनिटी के बाद वो नंबर वन पे होगा लंबाई के मामले में। ठीक है, सबसे ऊंचा। तो इस प्रश्न का जो कहना है उसका सही जवाब है इक्कीस फुट की उसको बनाई गई है मूर्ति शिल्प को। ठीक है, पैंतीस नंबर प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या पैंतीस, थर्टी फाइव नंबर प्रश्न कह रहा है आपका, स्वतंत्रता का स्मारक, स्वतंत्रता का स्मारक मूर्ति शिल्प है ध्रुव मिस्त्री की, सरवरी राय चौधरी की, देवी प्रसाद राय चौधरी या शंखो चौधरी। स्वतंत्रता का स्मारक नामक मूर्ति शिल्प किस कलाकार ने बनाई है? इसमें से ड्रॉप करिए फटाफट, एकदम फास्ट अपने प्रश्नों के उत्तर का कमेंट्स दीजिए मेरे उत्तर से पहले। तो पैंतीसवें प्रश्न का जो कहना है उसका सही जवाब है देवी प्रसाद राय चौधरी का बनाया हुआ है। छत्तीस नंबर प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या छत्तीस क्या कह रहा है? थर्टी सिक्स नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, इंद्र किस कलाकार द्वारा बनाई गई मूर्ति शिल्प है? इंद्र एक मूर्ति शिल्प है, इसमें से किसी कलाकार के द्वारा बनाई गई मूर्ति का नाम ही है टाइटल इंद्र। क्या भावेश चंद्र सान्याल ने बनाया है, हेमंत मिश्र, डीपी राय चौधरी या गोपी चंद्र मिश्र? किसने इंद्र नामक मूर्ति शिल्प की रचना की है या कह लीजिए उसको गढ़ा है? ठीक है, तो उसको गढ़ा है गोपी चंद्र मिश्रा ने। गोपी चंद्र मिश्रा जो है वह राजस्थान के मूर्तिकार के रूप में जाने जाते हैं।
सैंतीस नंबर प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या सैंतीस। सैंतीस नंबर का कहना है काइनेटिक मूर्ति शिल्प के लिए जाने जाते हैं। काइनेटिक मूर्ति शिल्प के लिए जाने जाते हैं क्या अंकित पटेल या फिर राघव कनेरिया, गोपी चंद्र मिश्रा या रणबीर सिंह बिष्ट। काइनेटिक मूर्ति शिल्प के लिए इसमें से कौन सा मूर्तिकार जाना जाता है या पहचाना जाता है? ठीक है, सिलसिला है पचास प्रश्नों के मैराथन का। टॉपिक है आपका बहुत बेहतरीन, प्रमुख आधुनिक मूर्तिकार और उनके द्वारा बनाई गई मूर्तियों का माध्यम और मूर्ति, जिसके सैंतीसवें प्रश्न पे आप हैं और प्रश्न का सही जवाब है अंकित पटेल को काइनेटिक मूर्ति शिल्प के रूप में जानते हैं। अड़तीस नंबर प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या अड़तीस, इसमें एक बुक का नाम भी ले लिया गया है, बीच बीच में एक ही है बस, ज़्यादा नहीं है। <clears throat> कोरा कैनवास, इस पुस्तक के लेखक कौन है? ये पुस्तक है जिसका नाम है कोरा कैनवास। इसके लेखक के रूप में क्या आर के लक्ष्मण को हम जानते हैं, प्रभाकर वर्वे, के जी सुब्रमण्यम या आनंद कुमार स्वामी। कोरा कैनवास पुस्तक के लेखक के रूप में हम किसे जानते हैं इसमें से? ठीक है, तो आज की आपकी सुपर मैराथन जो है वो बिल्कुल सुपर से भी ऊपर कोशिश की गई है बनाने की, और उसको और सुपर से भी ऊपर आप करेंगे अपने कमेंट्स लाइक शेयर से। अड़तीसवें प्रश्न का सही जवाब है प्रभाकर वर्वे की बुक है कोरा कैनवास। उनतालीस नंबर प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या उनतालीस। प्रश्न का कहना है क्रिकेट के गेंदबाज, क्रिकेट के गेंदबाज मूर्ति शिल्प किस कलाकार ने बनाई है? मूर्ति शिल्प का नाम ही है क्रिकेट के गेंदबाज। क्या उसको राघव कनेरिया ने बनाया, देव प्रसाद राय चौधरी ने बनाया, उषा रानी हुजा ने बनाया या गोपी चंद्र मिश्र ने बनाया? किसने बनाया साथियों? ठीक है, तो चलिए वेलकम है उन सब्सक्राइबर साथियों का, मेल हो या फीमेल, जो हमारे इस चैनल से जुड़े और हमारे पे विश्वास किया। अगर आप पहली बार हैं और पहली बार फेस कर रहे हैं तो मैं यही कहूँगा कि प्लेलिस्ट में भी चले जाइएगा, वहाँ पे आपको वीडियो के पूरे के पूरे वीडियो पीछे के मिलेंगे जो अभी तक हमने आपको पढ़ाए हैं और आपने उसको फेस नहीं किया है। ठीक है, या फिर कॉर्नर पे जाइएगा तो यहाँ तीन डॉट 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 करके दिख रहा होगा कोने पे ऊपर, तो वहाँ से भी आप उसको क्लिक करके खोल सकते हैं अपने। तो इस प्रश्न का सही जवाब जो है वो हो जाएगा उषा रानी हुजा। ठीक है, चालीस नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या चालीस देखिएगा।
चालीस नंबर प्रश्न कह रहा है, लेडी विद डॉग किस कलाकार की कलाकृति है? लेडी विद डॉग, ठीक है, ये कलाकृति क्या धनराज भगत की है, शंखो चौधरी, उषा रानी हुजा या फिर Haridutt Gupta? Lady with dog. प्रश्न संख्या चालीस। चालीस प्रश्न आपके कंप्लीट हो रहे हैं। पचास प्रश्नों में से दस प्रश्न और बचे हैं आज के इस सुपर मैराथन में, और दस प्रश्न जाते जाते फाइनल सबमिट से पहले देखते हैं कौन है टॉप फाइव का बेस्ट आज के मूर्ति शिल्प के इस टॉपिक में। सही जवाब हरिदत्त गुप्ता। ठीक है, इकतालीस नंबर प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रश्न संख्या इकतालीस देखिएगा, सुंदर मैराथन श्रृंखला के इकतालीसवें प्रश्न पे है। प्रश्न कह रहा है, पाप जूलियस द्वितीय का मकबरा, पाप जूलियस द्वितीय का मकबरा किस पाश्चात्य कलाकार ने बनाया है? माइकल एंजेलो ने, लियोनार्डो दा विंची ने, साल्वाडोर डाली या जॉन कॉन्स्टेबल? क्या नाम है उसकी बनाई हुई मकबरा का? यानी पाप जूलियस द्वितीय का मकबरा एक कलाकृति है, शिल्पकृति है, जिसको बनाया है इसमें से एक पाश्चात्य कलाकार ने, और उस पाश्चात्य कलाकार का नाम है माइकल एंजेलो। ठीक है, बयालीस नंबर प्रश्न को देखिएगा, प्रश्न संख्या बयालीस, फोर्टी टू नंबर प्रश्न कह रहा है, मरते हुए दास, मरते हुए दास ये मूर्ति शिल्प का माध्यम क्या है? ग्रेनाइट में बना है, संगमरमर में बना है, या फिर आपका कांस्य में बना है, या फिर टेराकोटा में बना है? मरते हुए दास नामक मूर्ति शिल्प का माध्यम क्या है? तो इसका माध्यम है आपका संगमरमर में। ठीक है, तैतालीस नंबर प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या तैतालीस, फोर्टी थ्री, भूख प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प किस माध्यम में बनाई गई है? भूख प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प क्या टेराकोटा में बनाई गई है, प्रस्तर में बनाई गई है, प्लास्टर में बनाई गई है, या धातु प्लेट का इस्तेमाल किया गया है इसको बनाने में? तो चलिए तैंतालीसवें प्रश्न पे है। कमेंट्स पूरे फास्ट चलिए करिए, क्योंकि आज हम आपको टॉप फाइव में देखना है आज की मूर्ति शिल्प के टॉपिक में किसका कितना तैयार है, टॉप फाइव में आज देखा जाएगा। तैंतालीसवें प्रश्न का सही जवाब प्लास्टर माध्यम में, भूख में। ठीक है, चौवालीस नंबर प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या चौवालीस, फोर्टी फोर नंबर प्रश्न कह रहा है, विंटर, विंटर जो है वो मूर्ति शिल्प है क्या सुधीर रंजन खस्तगीर की बनाई, रणबीर सिंह बिष्ट की बनाई, कानू देसाई या के वेंकटप्पा?
विंटर नामक मूर्ति शिल्प को किस आधुनिक मूर्तिकार ने गढ़ा, रचा, बनाया, तैयार किया? ठीक है, सिलसिला धीरे धीरे बढ़ता हुआ चौवालीस प्रश्न पे फाइनल सबमिट से कुछ प्रश्न दूर हैं हम, और चौवालीसवें प्रश्न का जो पूछना है सही जवाब है सुधीर रंजन खस्तगीर के द्वारा। पैंतालीस नंबर प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या पैंतालीस कह रहा है आपसे, दुखिया किस कलाकार की बनाई गई मूर्ति है? दुखिया मूर्ति है, ये नाम ही है उसका दुखिया। क्या सरवरी राय चौधरी ने बनाया है, धनराज भगत ने बनाया है, सुधीर रंजन खस्तगीर ने बनाया है या डीपी राय चौधरी ने बनाया है? किसने बनाया है दुखिया नामक मूर्ति को? किस आधुनिक मूर्तिकार की यह मूर्ति शिल्प है? टाइटल है दुखिया, नाम है डीपी राय चौधरी, ठीक है, जिन्होंने इनको बनाया। छियालीस नंबर प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या छियालीस। प्रश्न कह रहा है इनमें से देवी प्रसाद राय चौधरी की बनाई गई मूर्ति शिल्प में शामिल है। देवी प्रसाद राय चौधरी ने इसमें से कौन सी मूर्ति शिल्प बनाया है? लॉन्ग नाई, साइंस ऑफ फायर, ग्यारह मूर्ति, इनमें से कोई नहीं। देवी प्रसाद राय चौधरी की बनाई मूर्ति शिल्प इसमें से कौन सी है? इस प्रश्न को ध्यानपूर्वक देखिएगा और केयर फुली होकर इस प्रश्न का उत्तर दीजिएगा, क्योंकि इस विकल्प को देखने के बाद कई लोग के दिमाग में मुझे पता है आ रहा होगा कि इस विकल्प को देखते हुए ये पता चलता है कि इसमें से कोई नहीं ऑप्शन होना चाहिए, बट ऐसी बात नहीं है साथियों, इसका सही जवाब है ग्यारह मूर्ति। अब आपको कमेंट्स ये करना है इसमें कि ग्यारह मूर्ति टीपी राय चौधरी की किस मूर्ति को कहते हैं, जिसका एक और नाम है ग्यारह मूर्ति, ठीक है। सैंतालीस नंबर प्रश्न की तरफ चलते हैं, प्रश्न संख्या सैंतालीस देखिएगा, फोर्टी सेवन नंबर प्रश्न क्या कह रहा है? सैंतालीस नंबर प्रश्न कह रहा है नेपोलियन मंगल ग्रह के रूप में शांति किसकी प्रसिद्ध मूर्ति है? नेपोलियन मंगल ग्रह के रूप में शांति प्रसिद्ध मूर्ति, यानी पूरी मूर्ति का नाम ही है नेपोलियन मंगल ग्रह के रूप में शांति। क्या हेनरी मातिस ने बनाया, एंटोनियो कैनोवा ने बनाया, जोरिको ने बनाया या थियोडोर जॉनसन ने बनाया? किस पाश्चात्य कलाकार का है? तो इसको बनाया एंटोनियो कैनोवा ने, ठीक है। अड़तालीस नंबर प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या अड़तालीस कह रहा है दिनकर शंकर थोपटे किस रूप में प्रसिद्ध हैं? दिनकर शंकर थोपटे प्रसिद्ध हैं कला शिक्षक के रूप में, लेखक के रूप में, कला समीक्षक के रूप में या मूर्तिकार के रूप में, ठीक है। सुपर मैराथन श्रृंखला आपकी कंप्लीट होने जा रही है अब से थोड़ी देर में, और देखते हैं कौन है आज की मूर्तिकला टॉपिक का टॉप फाइव। सही जवाब मूर्तिकार।
उनचास नंबर प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या 49, और प्रश्न का कहना है, हमजोली किस मूर्तिकार के प्रसिद्ध मूर्ति है? हमजोली ये मूर्ति है एक मूर्तिकार की बनाई हुई, नाम ही है उसका हमजोली। क्या विनायक पांडुरंग करमरकर हैं, धनराज भगत हैं, एस धनपाल या एम बी कृष्णन? किसने हमजोली नामक मूर्ति शिल्प बनाई है? तो हमजोली नामक मूर्ति शिल्प बनाया है विनायक पांडुरंग करमरकर ने, ठीक है। और वीडियो का आखिरी प्रश्न, प्रश्न संख्या 50, आपका फाइनल सबमिट होने से पहले इस प्रश्न को देखिए और आज की टॉप फाइव मूर्ति शिल्प में बताइए कौन है। मुझे देखना है आज टॉप फाइव में कौन है आज का बेस्ट। पचासवां प्रश्न कह रहा है, किस मूर्तिकार के मूर्ति शिल्प के विषयों में महिला आकृति और वन्य जीवन शामिल है? महिला आकृति और वन्य जीवन शामिल है विषय के रूप में, इसमें से एक मूर्तिकार के मूर्ति शिल्प में। क्या वो मूर्तिकार रामकिंकर बैज हैं, परितोष सेन, शंखो चौधरी या फिर डीपी राय चौधरी? तो चलिए पचास प्रश्न का फाइनल सबमिट कमेंट्स करिए और बताइए टॉप फाइव में मैं देखना देखना चाहता हूँ आज इस टॉपिक में टॉप फाइव पे कौन है आज के इस वीडियो का। तो वह मूर्तिकार जिसके विषयों में महिला आकृति और वन्य जीवन शामिल रहे, उनका नाम था शंखो चौधरी। क्या नाम था? शंखो चौधरी। तो चलिए साथियों, उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो आपको बेहद पसंद आई होगी इस टॉपिक में, और इस टॉपिक के वीडियो के पसंद के साथ साथ प्यारा सा लाइक शेयर भी देंगे और कमेंट्स भी प्यारा सा करेंगे, और हम टॉप फाइव को देखेंगे कि किसने इस टॉपिक में टॉप फाइव पे अपना मुकाम हासिल किया है। तो चलिए आज के लिए दीजिए इजाज़त, कल फिर मिलते हैं इसी समय इसी टाइम लेकर कुछ और बेहतरीन प्रश्नों की श्रृंखला के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार, गुड नाइट, शुभ रात्रि।